हेलो बच्चों, मैं शशि चंद्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ एक बार फिर से अपने YouTube channel study with Chandra में। तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो बच्चों, जैसा कि आज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, क्या है लंबा, क्या है गोल, ये जो टॉपिक है आपकी जो दूसरी कक्षा की गणित की बुक है गणित का जादू, उसमें से लिया गया है। तो आज हम इस टॉपिक को पढ़ेंगे और समझेंगे क्या है लंबा, क्या है गोल। इस अध्याय को शुरू करने से पहले ज़रूरी बात कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं बच्चों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो का आपको समय से नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय, क्या है लंबा, क्या है गोल। नाम बताओ। बच्चे अपने मीकू चाचा को बहुत प्यार करते हैं। वे रोज़ उनके साथ खेलते हैं। आज उन्होंने अपने थैले में तरह तरह की चीज़ें रखी हैं। खेल है नाम बताओ। खेल का क्या नाम है बच्चों? खेल का नाम है नाम बताओ। ठीक है, और ये कौन है? ये है मीकू चाचा। एक मिनट रुको, कलर बदल लेते हैं। अब देखो, ये है मीकू चाचा। ठीक है, और ये सारे बच्चे इनसे प्यार करते हैं। तो तुम्हें सोचकर बताना है कि मेरे हाथ में क्या है, मैं तुम्हें बताऊंगा वह चीज़ छूने में कैसे लगती है। किसने कहा? मीकू चाचा ने। ये देखो, इसका एरो इधर है, तो ये कौन कह रहा है ये बातें? मीकू चाचा। ये सारे बच्चे सुन रहे हैं। अब देखो, मीकू चाचा के आंखों पर ये पट्टी बांधी जा रही है और ये है मीकू चाचा का थैला। अब आगे, मीकू चाचा अपना हाथ थैले में डालते हैं। टीम ए गाना गाती है। ये है बच्चों टीम ए, ये देखो, और ये है कौन सी? ये है टीम बी, ये लिखा है पी। ठीक है, तो अब टीम ए क्या गाना गाती है? ये देखो, ये एरो है टीम ए की तरफ, तो ये कौन कह रहा है? टीम ए कह रही है। क्या कह रही है? आंखें मीचे पता लगाएं, हाथ से छुए और बताएं, छूने में कैसा जरा बताएं, हम नाम बताएं खेल जीत जाएं। यानी कि टीम ए जो है वो ये गाना गाती है कि हम अगर बताएंगे तो उसको जीत जाएंगे, किसे? खेल को। तो अब देखो चाचा क्या कर रहे हैं।
चाचा कह रहे हैं, एक छोर नुकीला, दूसरा छोर चपटा, पाइप की तरह गोल है, क्या है तौल मोल के बोल। यानी कि आपको तौल मोल के बोलना है, मतलब सोच विचार के आपको बताना है कि क्या चीज़ हो सकती है। एक छोर नुकीला, दूसरा छोर चपटा, पाइप की तरह गोल, क्या है तौल मोल के बोल। तो अब जो टीम ए है वो क्या बताती है? वो कहती है पेंसिल। क्या बताती है? पेंसिल। क्या तुम भी ऐसा ही सोचते हो? क्यों ना तुम मीकू चाचा के सवाल का कोई अलग जवाब सोचो। तो बताओ बच्चों, ऐसा और क्या हो सकता है? हम लिख सकते हैं चाकू। क्या लिख सकते हैं बच्चों? चाकू। ठीक। अब आगे आगे है टीम ए की बारी है छूकर पता लगाने की। वे गाते हैं, छूने में कैसा जरा बताएं, नाम बताएं, खेल जीत जाएं। टीम ए का बच्चा अपना हाथ थैले में डालता है। टीम ए के दूसरे बच्चों को पता लगाना है, क्या तुम उनकी मदद कर सकते हो? अब देखो, ये टीम ए का बच्चा जो है इसने थैले में इसमें हाथ डाल रखे हैं और ये अब क्या कह रहा है, सब तरफ से गोलम गोल, ना कोई कोना ना कोई छोर, हाथ में अपने इसे घुमा लूं, चाहे तो इसको लुढ़का लूं, सोचो तो क्या हो सकता है यह। बताओ जरा क्या हो सकता है ये, सोचकर बताओ। ये हो सकती है बॉल। क्या हो सकती है? बॉल। यह खेल तुम अपनी कक्षा में खेल कर देखो। तुम इसे टीम बनाकर भी खेल सकते हो बच्चों। तरह तरह की चीज़ें एक थैले में डालो। एक बच्चे की आंख पर पट्टी बांध दो। इस खेल को तो बच्चों आप स्कूल में भी खेल सकते हैं और घर में भी अपने भाई बहनों के साथ या पापा मम्मी के साथ खेल सकते हैं। अब अपना हाथ थैले में डालेगी। अब उसे बताना यह है कि थैले में पकड़ी चीज़ छूने में कैसी है। टीम के बच्चों को उस चीज़ का नाम बताना है। कितना मजबूत है पोस्ट कार्ड। देखो ये है हमारा पोस्ट कार्ड, ये रहा। एक पोस्ट कार्ड को एक कोने से पकड़ो। अगर तुम उस पर एक किताब रखो तो यह किताब क्या उसका भार उठा सकती है? भार का मतलब बोझ। देखो ये रहा पोस्ट कार्ड और ये है किताब। अब यह करके देखो, पोस्ट कार्ड को गोल मोड़कर एक पाइप सा बना लो। ये देखो ये बन गया।
ये बन गया देखो, टेप से दोनों मुड़े हुए छोर जोड़ दो। अब इस पर एक किताब रखो। क्या पोस्ट कार्ड उसका भार उठा लेता है? देखो पोस्ट कार्ड ने कितनी किताबों का भार संभाल रखा है। भार का मतलब होता है बच्चों वजन। ये देखो, ये रहा पोस्ट कार्ड, इसको गोल मोड़ दिया था और इसने देखो इन किताबों का भार उठा रखा है। आप भी अपने घर में ऐसा करके देख सकते हैं या क्लास में। जल्दी जल्दी फटाफट। बच्चे कक्षा में एक गोल घेरे में बैठे हैं। वे इस खेल को खेल रहे हैं और गा रहे हैं। क्या है लंबा, क्या है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। रीना कहती है, क्या कहती है रीना? ये देखो, ये रही टीम और ये टीम के सारे बच्चे बैठे हैं और ये है रीना। रीना क्या कहती है? बल्ला लंबा गेंद है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। यानी कि रीना ने बता दिया कि क्या है, बल्ला तो लंबा है और गेंद कैसी है, गोल। सभी बच्चे गा रहे हैं, क्या है लंबा क्या है गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। तो ये कह रही है, बोतल लंबी ढक्कन गोल, जल्दी बोल जल्दी बोल। कौन कह रही है? मीनू। अब आगे देखते हैं। और इस तरह से खेल चलता रहता है। तुम भी इस खेल को अपनी कक्षा में खेलो। बारी बारी से एक लंबी और एक गोल चीज़ के नाम बोलो। खेल में जिस चीज़ का नाम एक बार बोल दिया जाए उसे दोबारा नहीं बोलना है। अब आगे, क्या लुढ़का क्या खिसका। चित्र को देखो। पार्क में कुछ बच्चे चीज़ों को लुढ़का रहे हैं और खिसका रहे हैं। यहाँ देखो क्या हो रहा है। देखो ये क्या कर रहा है बच्चा, ये देखो इसके हाथ में क्या है, ये रस्सी है और इसने ये बांध रखा है बॉक्स, और ये क्या हो रहा है, ये इसको खिसका रहा है, ठीक है। और ये बॉल है, ये इसको लुढ़का रहा है, ठीक है। और ये देखो ये यहाँ से खिसक रहा है, ये भी इस पे से पोल पे से खिसक रहा है, ठीक। अब आगे, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें लुढ़काया जा सकता है और कुछ जिन्हें खिसकाया जा सकता है। कुछ चीज़ें लुढ़क भी सकती हैं और खिसकाई भी जा सकती हैं, ठीक है। ये देखो ये बच्चे कैरम खेल रहे हैं ना, तो आप इसको गोटी को अगर खड़ा करेंगे तो ये लुढ़क भी जाएगी और ये इस तरीके से खिसक भी जाएगी। अपने चारों ओर चीज़ों को देखो, नीचे लिखो। चीज़ें जो लुढ़क सकती हैं, चीज़ें जो खिसकाई जा सकती हैं, चीज़ें जो लुढ़काई और खिसकाई भी जा सकती हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे चीज़ें जो लुढ़क सकती हैं। क्या कर सकती हैं चीज़ें जो लुढ़क सकती हैं? तो क्या लुढ़क सकता है बच्चों? बॉल लुढ़क सकती है और कंचा भी लुढ़क सकता है और लड्डू लड्डू भी लुढ़क सकता है। और क्या? और एक नाम मैं यहाँ लिख देती हूँ, पेंसिल। ठीक है, पेंसिल को भी आप लुढ़का सकते हैं। ठीक, पेंसिल को भी आप लुढ़का सकते हैं। उसके बाद चीज़ें जो खिसकाई जा सकती हैं, तो क्या-क्या चीज़ें खिसकाई जा सकती हैं बच्चों? कुर्सी, कुर्सी को आप खिसका सकते हैं, मेज खिसका सकते हैं, किताब भी खिसका सकते हैं आप, और कॉपी भी खिसका सकते हैं। आप अपनी तरफ से भी कोई नाम सोचकर इसमें लिख सकते हैं। ठीक, अब चीज़ें जो लुढ़काई और खिसकाई जा सकती हैं, तो क्या है? सिक्का, जैसे एक रुपये का सिक्का या दो रुपये का सिक्का, उसको आप खिसका भी सकते हैं और लुढ़का भी सकते हैं। और क्या? कटोरी, कटोरी को आप खिसका भी सकते हैं और लुढ़का भी सकते हैं। ठीक है, चूड़ी, चूड़ी के साथ भी आप ऐसा ही कर सकते हैं। और, और आप लिख लो गिलास। ठीक है, गिलास को भी आप खिसका सकते हो और लुढ़का भी सकते हो। ठीक है बच्चों, तो ये हो गए इनके नाम। अब आगे, अपना छोटा सा पेड़। तो ये है एक कागज़ का टुकड़ा। एक कागज़ लो, इसे मोड़कर एक पाइप बनाओ। ये देखो, ये इस तरीके से आपको मोड़ना है और ये एक पाइप सा बना लेना है। देखो ये बना लिया एक पाइप सा, कहाँ पर? ये तुम्हारा कागज़ का पाइप देखने में ऐसा लगेगा। कैसा? ऐसा। गोंद या टेप से इसे चिपका लो। ये देखो इसने टेप से चिपका रखा है, आप गोंद से भी चिपका सकते हो। कैंची से कागज़ के इस पाइप के छोर को सात या आठ जगह काटो। ठीक है, तो आपको क्या करना है, ये केवल इतना ही हिस्सा, आधा हिस्सा आपको ऐसे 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 थोड़ी थोड़ी दूर पर आपको सात या आठ जगह से काटना है। ठीक है, पूरा नहीं काटना है, केवल इतना हिस्सा काटना है ऊपर से। ठीक, काटे हुए कागज़ के सिरों को नीचे की ओर मोड़ो। अब ये जो कागज़ हैं इनको आपको क्या करना है, इस तरीके से मोड़ना है। ठीक है, बाहर की तरफ। कटे हुए कागज़ के सिरों को नीचे की ओर मोड़ो, तुम्हें अपना पेड़ तैयार मिल जाएगा। इसमें रंग भरो। अब मेरी मीनार सबसे ऊंची क्या है? सबसे पहले क्यों ना सबसे पहले हम डिब्बियों से मीनार बनाएं।
देखते हैं कौन सबसे ऊंची मीनार बनाता है। मैं सबसे ऊंची मीनार बनाऊंगी। मीनार का मतलब होता है बच्चों ऊंची बिल्डिंग। ये देखो इसने क्या कर रखा है बच्चे ने, ये डिब्बियाँ इकट्ठी कर रखी हैं। ठीक है, आप किताबों से बना सकते हो, किचन के जो सामान के डब्बे हैं आप उनसे बना सकते हो, खाली माचिस की डिब्बियाँ हैं आप उनको भी एक के ऊपर एक इस तरीके से रख के आप मीनार बना सकते हो। ये देखो, ठीक है, अलग-अलग तरह की चीज़ें जमा करो, जैसे तरह-तरह के डिब्बे, गेंद, रबड़, माचिस की डिब्बियाँ आदि। अलग-अलग चीज़ों का इस्तेमाल कर अपनी मीनार बनाओ, जैसे केवल माचिस की डिब्बियों से या फिर केवल टीन के डिब्बों से। ठीक है, आप इसको बना सकते हो। अब एक साथ कई चीज़ों का इस्तेमाल कर मीनार बनाओ, जैसे जूते के डिब्बे, टीन के डिब्बे एक साथ, या फिर गेंद और माचिस की डिब्बियाँ एक साथ एक के ऊपर एक रख करके आप इसको मीनार को तैयार कर सकते हो। अब सिक्कों का खेल, इन्हें अपने सिक्के से करने की कोशिश करो, जो आपके पास सिक्के हों, एक का, दो का या पाँच का सिक्का। सिक्के को इस तरह से पकड़ो, ये देखो आपको उंगली रखनी है और इस तरीके से सिक्के को खड़ा करके आपको पकड़ना है और इस तरह उंगली को अंगूठे के नीचे दबाना है और फिर क्या करना है, उंगली को उसमें, इस उंगली को झटके से इसमें सिक्के में मारना है और सिक्का क्या करेगा, घूमने लग जाएगा। ठीक है, फिर आपको देखना है सिक्के को घुमाओ, क्या यह गेंद की तरह दिखता है? आप सब बच्चे इस सिक्के को घुमाना और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना कि ये जो सिक्का है ये किस तरीके से घूमता है, क्या सिक्का लुढ़कता है? तो आप लिखेंगे हाँ, सिक्का लुढ़कता है। क्या सिक्का खिसकाया जा सकता है? करके देखो। क्या तुम एक रुपए के सिक्के को इस तरीके से खड़ा कर सकते हो? हाँ, कर सकते हैं। ठीक है, आप ऐसे सिक्कों को खड़ा करना और लुढ़काना, फिर कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताना। अब इसे दो रुपये और पाँच रुपये के सिक्कों के साथ करने की कोशिश करो। देखो, ये है दो रुपये का सिक्का क्योंकि इस पे दो लिखा हुआ है, और ये है पाँच रुपये का सिक्का क्योंकि इस पे पाँच लिखा हुआ है। तो बच्चों, ये था आज का अध्याय। कैसा लगा आपको? आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें।